अस्सलाम वालेकुम, मैं आपका babloo lahori. भाई आज Redmi A3 को रिव्यू करने वाला हूँ। एंट्री लेवल redmi का फ़ोन है, रिसेंटली लॉन्च हुआ है छब्बीस हज़ार रुपये की प्राइस पे। कहीं पे ये पूरी प्राइस पे मिल रहा है, कहीं पे थोड़ा बहुत डिस्काउंटेड है, कहीं पे थोड़ा बहुत ऊपर भी चार्ज किया जा रहा है। बट क्वेश्चन एक ही है, क्या इस फ़ोन को आपको लेना चाहिए या फिर नहीं? मैं इस video में वही बताने वाला हूँ आपको। और हाँ भाई, video अच्छी लगे तो लाइक वाइक कर दिया करो। देखो अगर एंट्री लेवल पे देखें ना तो डिज़ाइन वाइज Xiaomi बेहतर खेल गया है। बैक साइड पे ये जो गोला ना, बस ये थोड़ा सा मुझे बड़े साइज़ का लगा है, इसको थोड़ा सा एडजस्ट कर लेते हैं। बहरहाल ठीक है, डिज़ाइन डिसेंट ही लगा है मुझे, बाकी हर बंदे की अपनी चॉइस हो सकती है। मेरे पास ये जो ग्रीन कलर है ये लेदर फिनिशिंग में है, इसकी जो बिल्ड क्वालिटी है मुझे प्लास्टिक लग रही है। इसकी जो दूसरे दो वेरिएंट है कलर में, ब्लू और ब्लैक वाला, वो कहा जा रहा है ग्लास बिल्ड में है। तो अगर वो ग्लास बिल्ड के ऊपर है, लेकिन ओवरऑल इसको भी देखते हुए ना एंट्री लेवल पे बिल्ड क्वालिटी डिज़ाइन यहाँ पे अच्छा खेल गया Xiaomi। Wait भी 193 ग्राम के आसपास है, तो होल्ड करने पे भी अपनी प्राइस रेंज से थोड़ा सा ऊपर का फ़ोन लगता है, इसमें कोई डाउट नहीं है। एक चीज़ का ख्याल रखना कि इस फ़ोन के बॉक्स में आपको कोई भी बैक प्रोटेक्टिव केस भी नहीं मिलता और इसके फ्रंट पे कोई भी पेपर प्रोटेक्टर भी नहीं लगा हुआ, तो स्क्रैचेज आ सकते हैं। आल्दो गोरिल्ला ग्लास थ्री की प्रोटेक्शन अवेलेबल है फ्रंट पे। बट जो इस फ़ोन का सबसे बड़ा ड्रॉबैक लगा ना इस फ़ोन को यूज़ करते हुए, वो इसकी चिपसेट है हीलियो जी थर्टी सिक्स। मतलब इतनी प्राइस पे भी जस्टिफाइड नहीं है इवन आज के टाइम पे। मेरी आपको एक फेयर एडवाइस है, हीलियो जी थर्टी सिक्स वाला फ़ोन आपको कोई फ्री में भी देना तो मत लेना उस फ़ोन को, क्योंकि फ्री में लेके भी आपने खज्जल ही होना इसके ऊपर। यूज़ करते हुए फ़ोन बहुत स्लो फील होता है। इवन इसके ऊपर एंड्रॉयड गो एडिशन है, फोर्टीन वर्जन है, मी यू आई की स्किन नहीं है, थोड़ी सी इनकी अपनी कस्टमाइजेशन ज़रूर है, उसको भी ये प्रॉपर हैंडल नहीं कर पा रहा। जो ऐप ओपनिंग है वो बहुत ज़्यादा स्लो है, यूज़ करते हुए जिटर्स नहीं आते, जिटरे आते हैं। तो परफॉर्मेंस को लेकर ना बड़ी एकदम तबीयत आवाज़ार सी होती है इस फ़ोन को यूज़ करते हुए। Redmi एक ऐसा ब्रांड था जो पास्ट में ना बजट कैटेगरी में इस तरह के हार्डवेयर दे देता था जो दूसरे ब्रांड नहीं दे पाते थे, उनको सरप्राइज कर देता था। बट आजकल अजीब ही हरकतें कर रहा है, दूसरे ब्रांड लोकल वाले जो इनसे बेटर हार्डवेयर दे रहे हैं। तीस हज़ार रुपये के नीचे हीलियो जी नाइन्टी नाइन भी मिल रहा है हमें, वीगोटेल, डी कोड, ये वो सारा कुछ। और इवन जेड टी का फ़ोन है एक चौबीस हज़ार रुपये में, वो अब इससे बेटर हार्डवेयर दे रहा है। तो ब्रांड वैल्यू का हमने अचार डालना है भाई, जब आप एक अच्छा हार्डवेयर नहीं दे रहे यूज़ करने के लिए फ़ोन में। तो इवन आप मम्मी पापा को भी अगर ये फ़ोन लेके दोगे ना, जो अक्सर लोग कहते हैं जी मम्मी पापा के लिए बनाया हुआ, तो मम्मी पापा भी आपके मुंह पे दे मारेंगे अकेला देता ही मैंने। तो परफॉर्मेंस जो है ना ये बहुत मैटर करती है फ़ोन को यूज़ करते हुए। एक जो अच्छा यूज़र एक्सपीरियंस है वो परफॉर्मेंस से ही निकलता है। तो अगर आप हार्डवेयर अच्छा नहीं दोगे, डिज़ाइन अच्छे बनाई जाओगे, उसका कोई भी फ़ायदा नहीं होने वाला। मैं ये नहीं कह रहा कि स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट दे दो या मतलब Helio G ninety nine, at least G eighty five आप दे सकते हो, जो डे टू डे यूज़ को मैनेज करने की कैपेसिटी ज़रूर रखता हो। E M M C storage है एक सौ अठाईस जी बी वाली, ठीक है, बजट कैटेगरी यहाँ पे मैं कंप्लेन नहीं करता यू एफ एस वाली। आल्दो एक ब्रांड है जेड टी का, वो यू एफ एस स्टोरेज भी दे रहा है चौबीस पच्चीस हज़ार रुपये में, तो वो भी इंटरनेशनल ब्रांड है, आप भी इंटरनेशनल ब्रांड है, तो आपको क्या मसला है भाई। स्टोरेज जैसे जैसे फिल होती जाएगी, अभी फ़ोन डब्बे में से निकाला, सेटअप किया हुआ, तो फ़ोन स्लो स्लगिश फील हो रहा है। जैसे जैसे डाटा फिल होगा तो इसने तो मतलब फोत हो जाना मुझे लगता है। और गेम तो भाई ऑन ही ना करना, एहतियात करना थोड़ी सी, इसके फोत होने के चांसेस बढ़ जाने हैं। एंटूटू की ऐप मैंने इस पर रन की है, वो अपना एटी परसेंट के आसपास वो प्रोसेसिंग चल रही है, तो उसके बाद ऐप क्रैश हो जाती है।
उसको ही पूरा हैंडल नहीं कर पा रहा। तो ये यहाँ पे सारी चीज़ें हैं। परफॉर्मेंस अगर आपको चाहते हो ना कि डे टू डे यूज़ में, नॉर्मल इवन यूज़ के ऊपर भी आपको फ़ोन चाहिए ना, तो हीलियो जी थर्टी सिक्स वाला कोई भी फ़ोन आपको मिले, फ्री में भी मिले ना, तो मत लो भाई, परफॉर्मेंस बहुत बुरी है इसकी। डिस्प्ले बड़े साइज़ का है, सिक्स पॉइंट सेवन वन इंचज़ का I P S panel है, ये सेवन ट्वेंटी पी के रेजोल्यूशन है। अगर पच्चीस छब्बीस की कैटेगरी में आप देखते हो तो ये स्टैंडर्ड है रेजोल्यूशन इस कैटेगरी में, कोई भी ब्रांड आपको फुल एच डी प्लस नहीं दे रहा। मास वाइज अगर आप किट फोन्स की तरफ जाते हो तो वहाँ पे आपको काफ़ी अच्छे, अ, फुल एच डी प्लस में डिस्प्ले मिल जाते हैं। लाइक कॉम्पैक्ट साइज़ में सेंस फाइव जी आपको मिल जाता है, उसका काफ़ी शार्प डिस्प्ले है, टेन एटी पी में है। आपको जीरो फाइव जी बेसिक मिल जाता है एक्वस का, उसमें एमोलेड डिस्प्ले आ जाता है, वो भी बाईस तेईस हज़ार रुपये के आसपास है। तो अगर आपने किट फोन्स में ये टेन एटी पी डिस्प्ले या एमोलेड चलाए हुए हैं ना, तो फिर तो डेफिनेट कमी फील होगी। लेकिन अगर बॉक्स पैक की कैटेगरी में जाते हो तो फिर वो कमी आपको फील नहीं होगी, क्योंकि इतनी प्राइस में आपने यही रेजोल्यूशन चलाया होगा। और डिस्प्ले के कलर्स क्वालिटी यहाँ पे कभी भी redmi कंप्रोमाइज़ नहीं करता, ये चीज़ मुझे अच्छी लगती है इनकी। और बेजल्स थोड़े से थिक ज़रूर हैं और यहाँ पे पंच होल मिसिंग है, ड्यू ड्रॉप नॉच इन्होंने दी हुई है, तो थोड़ा सा लेटेस्ट वाले ट्रेंड्स को लेना चाहिए। इतनी प्राइस कैटेगरी में जो पंच होल्स वाले डिस्प्ले हैं वो भी आपको मिल रहे हैं। आउटडोर में मैंने यूज़ करके देखा, तेज़ रोशनी में विजिबिलिटी रीजनेबल रहती है, थोड़ा बहुत सफ़र ज़रूर करता है वहाँ पे। उसके अलावा वाइड वन एल थ्री का सपोर्ट ज़रूर है, तो स्टैंडर्ड है इस कैटेगरी में, इतनी प्राइस में मिलता ही है आपको। और अगर आप वीडियोस वगैरह देखते हो टेन एटी पी तक रेजोल्यूशन शिफ्ट कर सकते हो यूट्यूब पे, बट वहाँ पे फ्रेम्स अटकने लग जाते हैं इसके, तो सेवन ट्वेंटी पी पे रखना पड़ता है। अगर क्योंकि पैनल की कैपेसिटी सेवन ट्वेंटी पी, अगर टेन एटी पी पे रखोगे रेजोल्यूशन तो उसने उतना ही दिखाना है। और स्पीकर क्वालिटी इसकी मुझे कम लगी है, ऊपर वाली साइड पे इन्होंने स्पीकर दिया हुआ है जो ईयर पीस के साथ कंबाइन किया हुआ है इन्होंने, उसकी जो लाउडनेस है ना स्पीकर की जो क्वालिटी है वो मुझे कम लगी है। मतलब जो नीचे वाला स्पीकर होता है ना उसकी लाउडनेस एक थोड़ी अलग लेवल की होती है, तो वो लाउडनेस मुझे मिसिंग लगी है। बाकी बैटरी इस फोन के अंदर पाँच हज़ार एम एच की है, तो टाइमिंग इस फोन की अच्छी है, क्योंकि इस फोन का जो चिपसेट है ना उसके पास करने के लिए कुछ है नहीं हैवी, आप करोगे भी तो वो परफॉर्म नहीं करेगा, तो जब वो हैवी टास्क को परफॉर्म नहीं कर पाएगा तो ज़ाहिर है फिर बैटरी वाली साइड पे आपको एक अच्छा बैकअप मिलेगा। नॉर्मल टू मॉडरेट यूज़ में भी ये डेढ़ दिन आपका आराम से निकाल जाएगा, लाइट यूज़ है तो दो दिन तक भी जाएगा। बट इसकी जो टेन वाट वाली चार्जिंग है ना, डब्बे में इसका जो टेन वाट वाला चार्जर है वो चार्जिंग में काफ़ी टाइम लगाया, कुछ तीन साढ़े तीन घंटे के आसपास ले जाएगा इसको। और आई थिंक अठारह वाट का चार्जिंग कॉम्बिनेशन एटलीस्ट यहाँ पे इनको इंप्लीमेंट करना चाहिए था। और कनेक्टिविटी वाली साइड पे इसकी जो कॉल क्वालिटी है वो मैंने चेक की है, काफ़ी बेटर लगी है मुझे। प्रॉक्सिमिटी जो इसका सेंसर है ना वो वर्चुअली यूज़ करता है Xiaomi, वो डेडिकेटेड प्रॉक्सिमिटी सेंसर नहीं यूज़ करता, उसमें थोड़ा सा ये डिले ज़रूर लेता है, लेकिन इसकी वर्किंग ठीक है। फोर जी प्लस का सपोर्ट नहीं होता इतनी प्राइस कैटेगरी में ऑब्वियसली। फोर जी एल टी के ऊपर जो डेटा कनेक्शन स्पीड्स हैं वहाँ पे ठीक है ये फ़ोन। वोल्टी का सपोर्ट अवेलेबल है, जो वॉइस ओवर एल टी का सपोर्ट है, वाईफाई कॉलिंग का भी सपोर्ट अवेलेबल है। यहाँ पे एन एफ सी का सपोर्ट इस फ़ोन पे आपको नहीं मिलता। उसके अलावा फिंगरप्रिंट इसका साइड माउंटेड है, जिसकी speed for the budget segment मैं ओके रेट करूँगा। अब देखो भाई, इस फ़ोन को यूज़ करते हुए ना एक बड़ा ही सीरियस इशू आया है मुझे, मेरा फिंगरप्रिंट ही चलना बंद हो गया इस फ़ोन पे। फिंगर मैंने रजिस्टर्ड किया हुआ है, मैं आपको सेटिंग में से दिखा देता हूँ। लाइक ये देखो, सेटिंग में इसके गए और ये देखो इसकी सिक्योरिटी में आ गया हूँ मैं, डिवाइस अनलॉक में और फिंगरप्रिंट में। ये मेरा फिंगर रजिस्टर्ड है, ठीक है, लेकिन नहीं काम कर रहा, टच करने पे कोई रिस्पॉन्स नहीं है। अब मैं नया इनरोल करके दिखाता हूँ, ये देखो यहाँ पे अगर मैं टच करता हूँ ना इसको, कोई कोई रिस्पॉन्स नहीं है डिस्प्ले पे, अपना फिंगरप्रिंट इनरोल ही नहीं कर रहा। मतलब ये भी ग्लिच है, हो सकता है रीस्टार्ट करने से ठीक हो जाए, बट इस तरह क्यों हो भाई, ऐसे मतलब नहीं होना चाहिए। फ़ोन को रीस्टार्ट करने के बाद वो जो सॉफ्टवेयर ग्लिच था ना वो रिमूव हो गया। अब फिंगरप्रिंट जो इनरोलमेंट है ना ये हो रही है इसके ऊपर। बट I think यार इस तरह के जो सॉफ्टवेयर ग्लिचेज है ना ये नहीं होने चाहिए सॉफ्टवेयर में। ट्रिपल कार्ड स्लॉट है, दो सिम और एक माइक्रो एसडी कार्ड भी आप लगा सकते हो। जायरो सेंसर इस फ़ोन में नहीं है। उसके अलावा जो ओटीजी का सपोर्ट है इस फ़ोन के अंदर वो भी आपको मिल जाता है। जो कैमराज है ना इसके बैक वाले गोले को देख के दिल खुश कर लेना, उसकी परफॉर्मेंस की तो बात ही ना करो, क्योंकि क्या एक्सपेक्ट करोगे आप। एवरेज टाइप की परफॉर्मेंस जो इस बजट कैटेगरी में होती है, कोई भी ब्रांड आपको एक अच्छा कैमरा फ़ोन नहीं दे रहा है इस रेंज में। सारे रेलू कट्टा टाइप के कैमरा, तो इसका भी वही है, एट मेगा पिक्सल है बैक पे। हाँ, मेगा पिक्सल का नंबर ज़रूर इंप्रूव किया जा सकता था, यहाँ पे कोई बारह तेरह मेगा पिक्सल को यूज़ करते हैं। जेड टी का जो है ब्लेड ए सेवेंटी टू एस वो फिफ्टी मेगा पिक्सल का सेंसर दे रहा है, कंपैरेटिवली वो थोड़ा सा बेटर परफॉर्मेंस देगा। और एक रेलू कट्टा लगाया हुआ भाई zero point zero eight mega pixel का, हद हो गई है यार, ये टू मेगा पिक्सल का होता था, इतना छोटा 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 करके कहाँ पे ले आए इसको। और फ्रंट पे पाँच मेगापिक्सल की सेल्फी जो है ना वही अगेन एवरेज टाइप की सेल्फी। तो कैमरा वाली साइड पे तो बिल्कुल भी ना देखना, बिल्कुल वही जिसको होता है ना गुजारा माफिक, वही चीज़ें है। यहाँ पे वीडियोग्राफी भी ten eighty P thirty F P S है, बैक पे भी दुनिया हिल रही है, फ्रंट पे भी दुनिया हिल रही है। अगर आप रिजल्ट देखोगे तो आप भी थोड़ा हिल जाओगे। <laughs> तो कैमरा से एक्सपेक्ट मत करना कुछ। तो देखो मुद्दे की बात डिस्कस करते हैं। Redmi A3 जो है इसका जो सबसे बड़ा डील ब्रेकर है ना वो इसका प्रोसेसर है, जो एक वीक प्रोसेसर है Helio G36 का, इवन एंट्री लेवल के प्राइस के ऊपर भी। इतनी प्राइस में भी अगर Xiaomi यहाँ पे G85 को एडजस्ट कर देता तो मैं भी ये फ़ोन में आपको रिकमेंड कर रहा होता। बट G36 भाई ऐसा चिपसेट है जो डे टू डे यूज़ कोई प्रॉपर हैंडल नहीं कर पाता, उसी में अटक के चलता है, स्लो चलता है। दो तीन मंथ बाद आपने डेटा रखना है, इस फ़ोन ने फोत हो जाना है। तो क्या फ़ायदा ऐसे फ़ोन को लेने का, सिर्फ डिज़ाइन की बेस पे जो बंदा लेगा ना वो बैठ के रोएगा इस फ़ोन को लेके। बेटर अल्टरनेटिव्स में आप जो ZTE का ब्लेड A72s है उसकी तरफ जा सकते हो। साढ़े बाईस वाट की फास्ट चार्जिंग भी है उसके अंदर, इसमें टेन वाट है, उसमें यू एफ एस स्टोरेज भी है। उसके अलावा मतलब चीज़ें कुछ बेहतर हैं। उसकी बैक पे पचास मेगापिक्सल का सेंसर भी है। और अगर आप दो तीन हज़ार रुपये ऊपर लगाते हो तो वीगोटेल का नोट ट्वेंटी फोर आपको मिल जाता है। उसमें देखो आठ जी बी दो सौ छप्पन जी बी कॉम्बिनेशन है, हीलियो जी नाइन्टी नाइन है। उसके अलावा I P S full H D plus के साथ वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का डिस्प्ले है। तो अगर हमारा कोई लोकल ब्रांड अच्छा काम कर रहा है तो आपको उसको एक बार ट्राई करना चाहिए। ठीक है, redmi की ब्रांड वैल्यू है, बट ब्रांड वैल्यू का हम अचार डालेंगे जब हमें फीचर ही अच्छे नहीं दिए जा रहे। तो Xiaomi को इस तरह के फ़ोन बनाते हुए ना, इस तरह के लो एंड हार्डवेयर यूज़ करते हुए देखता हूँ ना मैं, तो बहुत डिसअपॉइंटमेंट होती है। एक टाइम था जब ये किलिंग हार्डवेयर दे देते थे, सरप्राइज कर देते थे। तो बहरहाल ये फ़ोन नॉट रिकमेंडेड है, इस फ़ोन को आपको स्किप कर देना चाहिए। इवन पच्चीस छब्बीस हज़ार रुपये की प्राइस पे भी ये फ़ोन जस्टिफाइड नहीं है। I hope कि चीज़ें आपको क्लियर हो गई होंगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करके जाना। मैं मिलता हूँ अगली वीडियो में। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।